लोकसभा चुनाव 2024 को लेकर बड़ी रिपोर्ट। हाँ, एग्जिट पोल आई सामने, जिसके बाद हर किसी के रोंगटे खड़े। इस बार सब कुछ होगा अलग। हाँ, अब देखना होगा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तीसरी बार बन जाएँगे या इस बार राहुल गांधी लगा जाएँगे बाजी, या बीच में अरविंद केजरीवाल भी क्या कर कर सकते हैं, यह तो आने वाले दिनों में पता चलेगा। पहले जानते हैं कि आज का क्या अनुमान है। लगातार हमारे सदस्य अनुमान लगा रहे थे, इसके बाद एक बड़ा आंकड़ा सामने आ चुका है। कर्नाटका में बीजेपी की आठ सीटें प्राप्त हो सकती हैं, कांग्रेस की अठारह, आम जनता पार्टी की शून्य। तमिलनाडु में बीजेपी की सत्ताईस और तमिलनाडु में कांग्रेस की दस और आम जनता पार्टी की दो सीटें प्राप्त होने की संभावना दिखाई दे रही है। केरला में बीजेपी की तेरह, कांग्रेस की जीरो, आम जनता पार्टी की सात, कुल सीटें बीस। हाँ, तेलंगाना में पाँच बीजेपी की सीटें प्राप्त हो सकती हैं, दो और दो सीटें कांग्रेस की प्राप्त हो सकती हैं, शून्य सीटें और आम जनता पार्टी की और दस सीटें अन्य पार्टियों की। हाँ, दस सीटें अन्य पार्टी की, कुल सीटें होंगी सत्रह। आंध्र प्रदेश में जीरो और बीजेपी की और जीरो ही कांग्रेस की और जीरो ही आम जनता पार्टी की सीटें प्राप्त हो सकती हैं। यहाँ तीनों पार्टियों में से किसी को सीटें प्राप्त होने की संभावनाएं कम दिखाई दे रही है और अन्य पार्टियों को पच्चीस सीटें प्राप्त हो सकती हैं, कुल पच्चीस सीटें ही हैं। उड़ीसा के अंदर, हाँ, उड़ीसा का अंदर दो सीटें बीजेपी को प्राप्त हो सकती हैं और छः सीटें कांग्रेस को प्राप्त हो सकती हैं और बीजेपी को बीजेपी को छः सीट दो सीटें और कांग्रेस को छः सीटें और आम जनता पार्टी को शून्य सीट और अन्य पार्टियों को तेरह सीट, कुल सीट रह सकती है इक्कीस। महाराष्ट्र में बात करें तो महाराष्ट्र में बत्तीस सीटें बीजेपी को प्राप्त हो सकती है और पंद्रह सीटें हो सकती है कांग्रेस को प्राप्त, एक सीट अन्य पार्टी को। हाँ, अड़तालीस सीटें रहेंगी कुल। वहीं बात करें गोवा में, गोवा में दो सीटें बीजेपी और कांग्रेस को दोनों को एक एक सीटें प्राप्त हो सकती हैं। मध्य प्रदेश में छह सीटें प्राप्त हो सकती हैं बीजेपी को, तेईस सीटें कांग्रेस को, अन्य पार्टियों को शून्य सीटें प्राप्त होने की संभावना दिखाई दे रही है। गुजरात में बीजेपी को छह सीटें, बीजेपी को शून्य सीटें प्राप्त हो सकती हैं और कांग्रेस को छब्बीस सीटें और अन्य पार्टियों को शून्य सीटें प्राप्त होने की संभावना दिखाई दे रही है। यहाँ छब्बीस की छब्बीस सीटें कांग्रेस ले जा सकती है। उसके बात करें राजस्थान, हाँ, राजस्थान में कुल पच्चीस सीटें हैं। पच्चीस सीटों में से राजस्थान में सात सीटें बीजेपी प्राप्त कर सकती हैं और अठारह सीटें कांग्रेस प्राप्त कर सकती हैं, कुल सीटें रहेंगी पच्चीस। छत्तीसगढ़ में ग्यारह सीटों में से छः सीटें तो प्राप्त कर सकती हैं बीजेपी और पाँच सीटें प्राप्त कर सकती हैं कांग्रेस। हाँ, पंजाब में दस तेरह सीटों में से तीन सीटें अन्य पार्टियां प्राप्त कर सकती हैं, एक पार्टी प्राप्त कर सकती है कांग्रेस, कांग्रेस एक सीटें प्राप्त कर सकती हैं। पंजाब में एक भारतीय जनता पार्टी यानी बीजेपी नौ सीटें प्राप्त कर सकती हैं। उसके बाद आता है अपना हरियाणा। हाँ, हरियाणा में कुल दस सीटें हैं। दस सीटों में से दो सीटें अन्य पार्टियां प्राप्त कर सकती हैं, तो आम जनता पार्टी शून्य सीट प्राप्त करेंगी और कांग्रेस सीट प्राप्त करेंगी दो, और भारतीय जनता पार्टी यानी हमारी प्यारी बीजेपी पार्टी प्राप्त कर सकती हैं छः सीटें। हाँ, उसके बाद आता है हमारा प्यारा सा राज्य हिमाचल प्रदेश। हाँ, हिमाचल प्रदेश में कुल सीटें हैं चार, एक सीट प्राप्त कर सकती है बीजेपी तो तीन सीट प्राप्त करेंगी कांग्रेस। हाँ, यानी कुल चार सीटें रहेंगी। इसके बाद आता है हमारा उत्तराखंड राज्य। हाँ, उत्तराखंड राज्य में कुल कितनी सीटें हैं? पाँच सीटें। आप उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक व शेयर कर दें, बेल आइकन कॉल पर प्रेस कर दें ताकि आने वाली कोई वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। हाँ, हम बात कर रहे थे उत्तराखंड की। उत्तराखंड में पाँच सीटें हैं। पाँच सीटों में से आम जनता पार्टी जीरो सीटें और अन्य पार्टियां जीरो सीटें प्राप्त कर सकती हैं और तीन सीटें प्राप्त कर सकती हैं कांग्रेस, दो सीटें कर सकती हैं बीजेपी प्राप्त। हाँ, इसके बाद आता है पश्चिम बंगाल। हाँ, पश्चिम बंगाल में कुल सीटें हैं बयालीस, दो सीटें प्राप्त करेगी बीजेपी, पाँच सीटें प्राप्त कर सकती है, यानी दो सीटें बीजेपी प्राप्त कर सकती है, सॉरी प्राप्त करने का पूरा अनुमान नहीं लगाया गया है। पाँच सीटें प्राप्त कर सकती है कांग्रेस, आम जनता पार्टी प्राप्त कर सकती है एक सीट। हाँ, बिहार राज्य में कुल सीटें हैं चालीस, चालीस में से बीजेपी प्राप्त कर सकती है दो सीटें और तीस सीटें प्राप्त कर सकती है कांग्रेस और आम जनता पार्टी प्राप्त कर सकती है शून्य सीट और अन्य पार्टियां प्राप्त करेगी आठ सीट। हाँ, झारखंड राज्य, हमारा प्यारा सा झारखंड राज्य में है चौदह ही सीट, बीजेपी और कांग्रेस कांग्रेस सात सात सीटें प्राप्त कर सकती हैं। उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश में तीन सीटें प्राप्त कर सकती है बीजेपी, इक्यावन प्रदेश इक्यावन सीटें प्राप्त कर सकती है कांग्रेस। थोड़ी सी मिसप्रिंट हो सकती हो, हो गई है। इक्यावन सीटें बीजेपी प्राप्त करेगी और तीन सीटें प्राप्त कर सकती है कांग्रेस। आम जनता पार्टी शून्य सीट, अन्य पार्टी छब्बीस सीटें प्राप्त कर सकती हैं। कुल सीट रहेंगी अस्सी। जम्मू कश्मीर में पाँच सीटें हैं, पाँच में से पाँच पाँच में से तीन बीजेपी प्राप्त कर सकती है, दो प्राप्त कर सकती है कांग्रेस। असम राज्य, हाँ असम राज्य में चौदह सीटें हैं, चौदह में से एक प्राप्त करेगी, एक प्राप्त कर सकती हैं अन्य पार्टियां, आम जनता पार्टी को छोड़कर अन्य पार्टियां एक सीटें प्राप्त कर सकती है। तो वहीं बात करें दस सीटें प्राप्त कर सकती है कांग्रेस, बीजेपी प्राप्त कर सकती है तीन सीटें असम राज्य में। अब इसके बाद आती है हमारी जान, हमारे देश की जान दिल्ली। हाँ, देश की राजधानी में कुल सात सीटें हैं, सात में से एक सीट प्राप्त कर सकती है बीजेपी, पाँच सीट प्राप्त कर सकती है कांग्रेस, एक सीट प्राप्त कर सकती है आम जनता पार्टी को छोड़कर अन्य पार्टियां। हाँ, कुल बीजेपी प्राप्त कर सकती है एक सौ छियालीस सीटें, कांग्रेस प्राप्त कर सकती है दो सौ सीटें। और वहीं बात करें आम जनता पार्टी 10 सीटें प्राप्त कर सकती हैं। तो वहीं बात करें इसके बाद अन्य पार्टियां अन्य पार्टियां 126 सीटें प्राप्त कर सकती हैं। हाँ, हमारे पास कुल 525 सीटों का आंकड़ा आ चुका था, उनमें से यह आपको मैंने अपनी स्क्रीन पर दिखा दिया है। आप अपने हिसाब से बताएं कि सरकार किसकी बनेगी, कांग्रेस की बनेगी या बीजेपी की। कमेंट में जरूर लिखें क्या अन्य पार्टियां कोई बाजी मार सकती है। जय हिंद, वंदे।